नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasyduniya में। दोस्तों वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में एनालिसिस करेंगे Netherland women's versus Scotland women's के बीच, जो होगा एशियन वुमेन ट्राई सीरीज का आज का दिन का इकलौता मैच जो खेला जाएगा Netherland women versus Scotland women's के बीच। देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, इस मैच में हेड टू हेड जो पास्ट परफॉर्मेंस था ना, उसका कोई मतलब नहीं है। क्यों मतलब नहीं है? क्योंकि स्कॉटलैंड वुमेन का जो प्रमुख प्लेयर्स थे ना, कौन कौन थे? Kathryn Bryce, Sarah Bryce, Katie McGill, मैं मानता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, करेंटली बहुत ही इन्फॉर्म है, कैथरीन फ्रेसर। ये चारों मेन प्लेयर जो है ना, ये चारों मेन प्लेयर नहीं खेल रहे। तो ये तीन प्लेयर नहीं खेल रहे तो head to head record past आप जान के भी क्या करोगे, क्योंकि इनसे 12 ओवर यहाँ पे बॉलिंग से आता था कैटी मैकगिल, फ्रेसर और ब्राइस से। उसके बाद स्कॉटलैंड वुमेन ना एक बेटर टीम, स्ट्रॉन्ग टीम बन जाती थी, नीदरलैंड वुमेन्स को हरा देती थी। अभी क्या बनेगा, अभी नीदरलैंड्स वुमेन टीम मुझे लगता है बहुत ज़्यादा डोमिनेट करेगा। और लास्ट मैच में थाईलैंड वुमेन को नीदरलैंड वुमेन ने हराया था, क्लोज एनकाउंटर था बट हराया था। वैसे ही दोस्तों स्कॉटलैंड वुमेन को ना थाईलैंड वुमेन ने हराया था बहुत ईजिली। तो यहाँ पे मुझे लगता है नीदरलैंड वुमेन स्कॉटलैंड वुमेन को बहुत इजीली हराने वाली है दोस्तों इस मैच में। स्पेशली स्कॉटलैंड वुमेन अगर बैटिंग फर्स्ट ले लेती है तो ये मैच भयंकर वाला वन साइडेड होगा। और आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसी बॉलर को भी बना सकते हो। कौन से बॉलर रहेंगे वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। गाइस आप अगर वीडियो अच्छे से ध्यान से अंत तक देखते हो तो एक बेटर टीम आप बहुत इजीली खुद अपने से क्रिएट कर पाओगे। बट स्टिल मैं इस मैच के रिलेटेड एंड अगले मैचेस के कवरेज एंड डेमो टीम्स वगैरह आपके साथ शेयर करने वाला हूँ टेलीग्राम चैनल। दोस्तों आपको जुड़ना है टेलीग्राम, जिसका लिंक मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में। तो फटाफट ज्वाइन हो जाना Telegram channel for future update, for final update. And दोस्तों इसके बाद ना हम लोग Asia cup qualifier, Europe cup qualifier, फिर इमर्जिंग एशिया कप जैसे मैचेस कवर करेंगे, ठीक है। अब आते हैं एनालिसिस में। अटफ्रेश पे होगा, स्पोर्ट्स पार्क पे होगा, जहाँ पे ना ग्रीन ट्रैक हम, हम लोग को दिख रहा है। तो वो जो पिच है ना उसका वन साइड, मैं ना कमेंट्री सुन रहा था उस टाइम में मैंने सुना पिच का वन साइड से बॉलर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है, पेसर्स अच्छे हेल्प मिलते हैं दोस्तों। जैसे कि उस साइड से ना स्टार्टिंग में आयरिश व्हीलिंग बॉलिंग कर रहे थे और उन्होंने बहुत अच्छा बॉलिंग किया। और दोस्तों एक और साइड जो होता है ना वहाँ पे किसी को ज़्यादा हेल्प नहीं मिलता है, वो साइड बैटर्स के लिए बेटर है। तो सेम पिच का दो अलग साइड दो अलग तरीके से यूज़ हो रहा है यहाँ पे। और मुझे क्या लगा कि जो स्कॉटलैंड वुमेन का फर्स्ट मैच था ना उसके अकॉर्डिंग मुझे लगे कि स्कॉटलैंड वुमेन ना अटैकिंग क्रिकेट खेलेंगे, बहुत ज़्यादा अटैकिंग। उनके पास ऐसे तो प्लेयर कुछ नहीं है, ऊपर से वो अटैकिंग क्रिकेट खेलेंगे तो हाई चांसेस है क्योंकि वो ऑल आउट ही होंगे इस मैच में भी, हाई पॉसिबिलिटीज़ है। स्लो क्रिकेट मुझे कम ही दिख रहा है क्योंकि एलाइस लिस्टर जो स्टार्टिंग ही किया था अटैकिंग से और पूरा टीम ना हर बॉल घुमा रहा था जोर से against Thailand women. Tournament preview में दो मैचेस हो चुके हैं, दो बार चेजिंग टीम ने विन किया। अब ये मैं तो मैं पर्सनली बिलीव नहीं करता हूँ इसके ऊपर, क्योंकि दो मैच दोनों बार स्ट्रॉन्ग जो टीम था वो चेजिंग कर नहीं, स्ट्रॉन्ग नहीं, थाईलैंड वुमेन जो चेस, स्कॉटलैंड वुमेन जो चेस किया था वो सही था।
नीदरलैंड वुमेन वाला। बट फ़र्स्ट मैच में थाईलैंड और स्कॉटलैंड जो हुआ था ना, वो वन साइडेड मैच था। तो ये वाला मैं बहुत ज़्यादा प्रेफर नहीं करूँगा समझना। अब देखो नीदरलैंड वुमेन से स्ट्रॉन्गर टीम है बहुत ज़्यादा इस मैच में। इनसे हेदर सेगर इंपॉर्टेंट है बी डी लीड इंपॉर्टेंट है। दोनों आपके लिए बाई डिफ़ॉल्ट पिक होना चाहिए, ठीक है? रॉबी रिच के आपके लिए इस मैच में मस्ट पिक है, चार ओवर बॉल वाले बॉलर दोस्तों, आयरिस ज्यूलिंग मस्ट पिक है। बॉलिंग फ़र्स्ट हुआ ना, ये बहुत ही बढ़िया कैप्टन है। इवन बैटिंग फ़र्स्ट भी बना सकते हो, बट बैटिंग फ़र्स्ट ना रिच के थोड़े से बेटर बैट्समैन है ना, तो रिच के आपको बैटिंग से ज़्यादा पॉइंट दे सकती है compare to Iris Zwilling. But अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हो गया तो दोस्तों Zwilling best of best captain रहेंगे, क्योंकि ये क्वालिटी वाइज रिच के से बहुत बेटर बॉलर है, रॉबिन से बहुत बेटर बॉलिंग है, बॉलर है आयरिस ज्यूलिंग बहुत बहुत ही अच्छी बॉलर है, इनके पास पेस है। और फ़र्स्ट मैच में हमने देखा था सुथिया रंग ने दोस्तों एंड पी माया ने ना चार विकेट निकाले थे ओपोनेंट के पावर प्ले में। तो यहाँ पे आयरिस ज्यूलिंग अगर शुरू में बॉलिंग डालती है, दो ओवर अच्छी डालती है, दो विकेट निकाल गया तो इनको तीसरा भी डलवाया जाएगा। तो मुझे लगता है कि पहला तीन ओवर आयरिस ज्वेलिंग इस मैच में डाल गई ना नीदरलैंड वोमेन को, क्योंकि वो अटैकिंग क्रिकेट भी खेलेंगी, क्रॉस चलाएंगी, इनके बॉल में पेस है, बाउंस है, तो इनको दो से तीन विकेट आइडियली मिलना चाहिए अगर दोस्तों सब कुछ ठीक रहा। एक ही प्रॉब्लम है, एलाइस लिस्टर जो खेलती है वो बेस्ट बैटर है इनके ओपोनेंट का, जो स्ट्राइक लेंगी और आयरिस ज्वेलिंग स्ट्राइक बॉलिंग करेंगी, वो एक थोड़ा सा टक्कर है वहाँ पे। एलाइस लिस्टर अगर टिक गया तो शायद ये कम विकेट मिले इनको, विकेट ले जाए, बट अदरवाइज मुझे लगता है इनके ओपोनेंट जो है वो बहुत ज़्यादा वीक है और आयरिस ज्वेलिंग इस मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकती है फिर से। लास्ट मैच में ये हमारे कैप्टन भी थे, ठीक है। रॉबिन रिच के बैटिंग फर्स्ट हुआ तो बेस्ट कैप्टन हो जाएंगी, और बॉलिंग फर्स्ट में भी अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन है अलोंग विथ आयरिस ज्यूलिंग, दो प्लेयर। टीम में किनको रखना है, ये चारों प्लेयर रखेंगे और हैदर सिगर्स को रखेंगे, चारों प्लेयर अपनी टीम में रखना है। ओवर डीजे अभी तो टीम में रख के ही चलना है दोस्तों, एक विकेट निकालेंगी और दोस्तों पॉइंट में रहती है, कैचेस भी ले लेती है, सिंपल सॉर्टेड टीम है, इनको भी अपनी टीम में रखना है। बैट फर्स्ट और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डी लेंगे, इनको ना कैप्टन बना सकते हो इस मैच में, क्योंकि देखो इनका जो बॉल है ना वो विकेट में ज़्यादा फिनिश होता है, लेग स्पिनर है, बहुत ज़्यादा लेग स्पिन नहीं होते हैं दोस्तों, बॉल सीधा ही निकलता है ज़्यादातर, और क्योंकि इस पिच में ऐसे भी दोस्तों लेग स्पिन होने के चांसेस भी कम है, एकदम से ग्रीन ट्रैक है, बट यहाँ इनको ना ये विकेट में फिनिश होता है इनका बॉल, और इनका जो ओपोनेंट है ना वो मैंने नोटिस किया कि वो स्वीप खेलने का कोशिश करेंगे इस मैच में भी, और यहाँ पे इनको दो तीन भी मिल सकता है। और इंपॉर्टेंट बात है इनको दोस्तों स्टम्पिंग, और नहीं स्टम्पिंग मैं बोल रहा हूँ दोस्तों, स्टम्प में अगर रखेंगे तो एल बी डब्ल्यू या बोल्ड मिलेंगी, तो वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा आठ पॉइंट भी मिलेगा। ग्रैंडली खेल रहे हो, बॉलिंग फर्स्ट होता है, कैप्टन बना दो डी लेंगे को, एटलीस्ट बीस में से ना दो तीन टीम में कैप्टन बना के भूल जाओ। इवा लीच ये भी ऑफ ब्रेक बॉलर है, विकेट में फिनिश होगा, कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। सिंपल रीजन है, इनका ओपोनेंट इतना ज़्यादा वीक है कि इनके जितने भी बॉलिंग आपको दिख रहा है ना, ओवर डीजे, कैरोलिन डी लेंगे, ये फिर एवा लीच, आइरिस ज्यूलिंग रिच के पांचों को कैप्टनसी बना सकते हो। और ग्रैंड लीग में एज अ प्लेयर हना लेंदर को लेना, मे बी ये इनिंग्स का लास्ट वाला ओवर आ जाए, या फिर टेलेंडर जब बैटिंग कर रहा है आठ विकेट गिर गया, आके बॉलिंग करके एक ही ओवर में दो विकेट निकाले। बॉलिंग फर्स्ट हुआ, यहाँ पे छः बॉलर है, हना लेंदर, एवा लीच, कैरोलिन डी लेंगे, Frederique Overdiek, Iris Zwilling, Robin Rich के।
दोस्तों ये छः बॉल का छः बॉलर रख लो बॉल फर्स्ट में, ठीक है। और इनके साथ हेजल सिगर्स को रखना पड़ेगा। वीकी से आपको बी डी लेडी पॉइंट देंगे तो बी डी लेडी को रख लेना। आठ प्लेयर रख सकते हो आप ड्रीम इलेवन में। अदर ऐप में सात रख सकते हो, उसमें हाना लेंदर को ड्रॉप कर देना, ठीक है ना। अब ओपनिंग बॉलिंग क्या है और ग्रैंड लीग में और रिस्क लेना है तो रॉबिन को भी ले लेना। आ, ये चेजिंग में अगर दस रन भी बना जाती है दोस्तों ड्रीम टीम का पार्ट बन सकते हैं और आपका ग्रैंड लीग में हो जाए ना मेगा जीएल में जो डिफरेंस क्रिएट करता है एक दो पॉइंट का वो player. Opening bowling Aiz Willing, Eva Leach are risk है। डेथ में आइज विलिंग are risk है, इवा लीच करते हुए आपको दिखेंगे। प्लेयर स्टेट्स में पास रिकॉर्ड बी डी लेडे सत्रह के एवरेज से चार सौ दस रन, विकी प्लस बैटिंग से पॉइंट देंगे। और मुझे क्या लगता है कि शुरू का इनिशियल स्विंग जो भी प्लेयर मतलब वो नेगोशिएट कर लेगा ना वो बाद में जाके थोड़े से रन बना सकते हैं, बट इस पिच में बॉलर्स और पेसर्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। ये तो सीगर्स का कुछ ऐसा स्टेयर कैलिस ये शायद अवेलेबल नहीं है अभी। यहाँ पे कुछ और प्लेयर्स मिलेंगे, थोड़ा सा रिव्यू करना। मेरा पसंदीदा प्लेयर आयरिस ज्विलिंग, जिनको मैंने लास्ट मैच में आपको बार बार बोला था एक्सचेंज में इनको बाई करो। एक्सचेंज नहीं पता क्या है, मैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिंक ऐड कर दूंगा एक्सचेंज का, वहाँ से एक्सचेंज डाउनलोड करके प्ले कर सकते हो। एक्सचेंज ट्वेंटी टू मैंने सौ बार शायद बताया। आयरिस ज्विलिंग बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट है और इनका रेट था थर्टी के करीब। हम लोग ने, हम लोग के बंदे दोस्तों इनको बाई भी किया था और अच्छा खासा मुनाफा भी लिया होगा। टी ट्वेंटी में इकतीस मैच तीस wicket, currently most improved player. Recently ODI में बत्तीस रन दो विकेट जीरो रन तीन विकेट। ये स्विंगिंग कंडीशन में इनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। थाईलैंड में जाके खेल के आ रहा था, वहाँ पे स्पिनर सपोर्ट थे, वहाँ पे भी आयरिस जुलिंग ने विकेट निकाला था बहुत सारा। करेंटली पहले तो रिच के बॉलिंग नहीं करते थे, अभी ये रहा पैंतीस मैच में, इससे पहले छः ओवर था, बट करेंटली ये बॉलिंग करने लगी है, अच्छा खासा बॉलिंग। और इनका ये ना विकेट में करती है बॉल, बहुत ज़्यादा आगे डालती है, यॉर्कर डालती है, बॉल आगे डालती है। ओवर डीजे दोस्तों सत्रह मैच में सत्रह विकेट, समझ नहीं आता है कैसे, बट हाँ इनको विकेट मिल जाता है। ओडीआई में भी इनको विकेट मिल रहा था हर मैच में। ईवा लीच विकेट में फिनिश करेंगे, ओपोनेंट वीक है, रखना पड़ेगा। तेईस मैच में बाईस विकेट। कैरोलिन डिलैंगे, इन्होंने दोस्तों ना अट्ठाईस मैच में चौबीस विकेट निकाल के रखा, नाइन्टी टू ओवर। इस टीम का ट्रस्टेड बॉलर है जो चार ओवर डाल दिए ज़्यादातर मैचेस में। ईसा वैन डन डर वोनिंग अगर खेलता है तो पावर प्ले में बॉलिंग करेंगी। रिसेंटली ओडीआई में दो मैच में दोनों मैच में विकेट निकाला था इन्होंने। अब देखता हूँ दोस्तों स्कॉटलैंड वुमेन, इनका ना बैटिंग यूनिट बहुत ज़्यादा वीक है, बॉलिंग भी वीक है अनडाउटेडली, बैटिंग हद से ज़्यादा वीक है। बैटिंग में कोई बैटर है ही नहीं इनके पास, बट अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है ना, देखो प्रियाना चैटर्जी आपके लिए बाय डिफॉल्ट पिक है, वो बहुत कंडीशन इंपॉर्टेंट है। बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो बाय डिफॉल्ट पिक है प्रियाना चैटर्जी, दो ओवर चार ओवर करेंगी, पॉइंट वन। दूसरा प्लेयर कौन है इंपॉर्टेंट, अब्ता मकसूद। ये दो प्लेयर इस टीम से सबसे इंपॉर्टेंट है, स्पेशली देखो ना बॉल फर्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर। उसके बाद थर्ड प्लेयर मैं बोलूँगा रेचल स्लेटर, इन्होंने एक मेडन भी डाला था लास्ट मैच में, बैटिंग से भी चौदह किया था। तो ये तीन प्लेयर स्पेशली देखो ना बॉल फर्स्ट कौन, अब्ता मकसूद, रेचल स्लेटर, प्रियाना चैटर्जी, तीनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ना थोड़ा डिफरेंस देखो, डिफरेंस देखो कहाँ पे क्रिएट हो रहा है। नईमा शेख कोई नहीं लेने वाला, बॉलिंग फर्स्ट होता है जीएल में ना एक अच्छा खासा रॉ डिफरेंशियल पिक बनेंगे आपके लिए नाइमा शेख। तीन ओवर इन्होंने डाले थे, थाईलैंड में जो स्पिन अच्छा खेलती है उनके अगेंस्ट तीन ओवर में सिर्फ सत्रह कंसीड किया था। यंग प्लेयर है, अच्छी खासी डिफरेंशियल पिक हो सकती है। मेगन मैकॉल एक्सपीरियंस है, दो बॉल डाले थे छः रन, बट इनको ओवर शायद टीम कंप्लीट ना कराए, इसीलिए इनसे बॉलिंग भी नहीं कराएगा। इंपॉर्टेंट मतलब रन कम बनाए थे उसके बाद भी इनसे बॉलिंग नहीं कराएगा, तो शायद ये इनको ज़्यादा टीम ना तवज्जो नहीं देते हैं।
आना रैनी ने एक ही ओवर डाला, सात रन पे ज़ीरो विकेट था। और यहाँ पे डार्सी कार्टर ये डिफेंसिव हो सकती है क्योंकि अंडर 19 की प्लेयर है, एक ही ओवर डाले चार रन और इन्होंने बॉलिंग भी किया, बैटिंग भी किया था ओपन करते हुए, बट ओपनिंग में और मुश्किल है क्योंकि आइरिस ज्यूलिंग को फेस करना पावर प्ले में मेरे हिसाब से टफेस्ट काम होगा इनको। ओपनिंग बॉलिंग नाइमा, प्रियानाज, हना रैनी। डेथ में कौन? नाइमा आ सकती है, रिचल स्लेटर आ सकती है, अब्दा मकसूद सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन तीनों रहेंगे। ये सीरीज से पहले के देखो सारा ब्राइस और कैथरीन ब्राइस अगर आ जाती है तो दोस्तों टीम स्ट्रांग बन जाएंगे, ठीक है, क्योंकि कैथरीन ब्राइस सबको पता है अभी बहुत अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं, बट अगर ब्राइस नहीं खेलता है ना ब्राइस सिस्टर तो दोस्तों इनको मुश्किल होगा। ब्राइस सिस्टर आता है दोनों must pick, Kathryn Bryce by default captain vice captain pick along with मुझे लगता है रॉबी रिच के and Iris Dwelling. Alice Lister सोलह मैच तेरह का टी ट्वेंटी एवरेज है एक सौ अठहत्तर, बट रिसेंटली इन्होंने अंडर नाइनटीन में अच्छा खेला और ये एक ऐसी प्लेयर है जो अटैकिंग खेलती है, कुछ ना कुछ रन बनाते हुए आपको दिखेंगी। प्रियनाथ चटर्जी रिसेंट फॉर्म देखो एक दो एक जीरो, अभी रिसेंटली ये बॉलिंग ज़्यादा करा रही है, बीच में नहीं ये बॉलिंग नहीं कर रही थी, बट अभी रिसेंटली कहाँ पे ओडीआई खेल के आ रहा है, न्यूजीलैंड में ओडीआई खेल के आ रहा है, उसमें इन्होंने बॉलिंग अच्छा खासा कराया। डर्सी कटर अंडर नाइनटीन खेली है, पंद्रह रन, चौबीस रन, जीरो विकेट, नौ रन, जीरो विकेट, छः रन, सोलह run. Megan McCall T twenty में अठारह मैच में दस विकेट, छब्बीस ओवर में। टी ट्वेंटी में पाँच, जीरो विकेट, पाँच, zero wicket, do not ball. Abtaha Maqsood zero wicket, एक, दो wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket है। रैचल स्लेटर नौ मैच तेईस ओवर में चार विकेट, जीरो दो एक एक जीरो विकेट। हना रैनी चौबीस टी ट्वेंटी में सिर्फ फोर्टी थ्री ओवर बट दस विकेट भी है, ये डिफेंशियल हो सकती है, इंग्लिश में ओडीडी वगैरह खेलती है। समानता है दस मैच पंद्रह ओवर छः विकेट, बॉलिंग ही नहीं डाला। नईमा शेख अंडर नाइनटीन में हर मैच में बॉलिंग है, एक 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 एक, अच्छा डिफेंशियल लॉ डिफेंशियल पिक होना चाहिए नईमा शेख, ठीक है। चलते हैं दोस्तों सीधा DREAM11 टीम में। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया जरूर से लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जुड़ जाओ दोस्तों टेलीग्राम चैनल। गाइस फिलहाल ये रहेगा मेरा DREAM11 टीम, जहाँ पे दोस्तों मैंने कैप्टन बनाया आर रेजे को, वाइस कैप्टन बनाया आयरिस जूलिंग को, हमने सी डी लैंगे को लिया, ओवर डीजे को लिया, ई लिंच को लिया, हमारे पास है पी चैटर्जी, हमारे पास है Alice Lister, Abtaha Maqsood, Rachel Slater, Heather Siegers, B डिलेडे। फिलहाल दोस्तों ये रहेगा मेरा कवरेज। नाइमा शेख को मैंने फिलहाल नहीं लिया, अच्छा डिफरेंशियल होगा, जरूर ट्राई कर सकते हो। फिलहाल गाइस ये रहेगा अपडेट, कुछ भी और अपडेट हुआ नेक्स्ट मैचेस के कवरेज वगैरह, स्पेशली देखो ना बॉल फर्स्ट इनके जगह ट्राई कर सकते हो क्योंकि आयरिस ज्वेलिंग इनको ना मुश्किल करेंगे, ठीक है। कुछ भी और अपडेट हुआ शेयर होगा टेलीग्राम पे, जो नया टेलीग्राम जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको मिलेंगे। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे।